हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों आज आप अपठित गद्यांश या पद्यांश जो आपके खंड में आता है और आप लोगों से नहीं बनता है, तो मैं आपको आज यहाँ पर पूरा कंप्लीट समझाने वाला हूं कि किस प्रकार से यदि गद्यांश या पद्यांश आ जाए तो उसका आपको कैसे क्या करना है। क्योंकि बच्चों यदि MP Board में बात किया जाए तो यदि आपका अपठित गद्यांश या काव्यांश, काव्यांश का मतलब वही पद्यांश है, तो आपका आता है बच्चों अथवा में। यदि आपका गद्यांश है तो अथवा में आपका काव्यांश आएगा। तो आपको Board Exam के लिए केवल और केवल गद्यांश पढ़ के जाना है, क्योंकि जब अथवा में आना है तो करना तो एक ही है, तो आप लोग काव्यांश पर बिल्कुल फोकस नहीं करेंगे। जैसे यहां पर लिखा हुआ है, इस दौड़ धूप में क्या रखा, आराम करो आराम करो, आराम जिंदगी की कुंजी, इसमें न तपेदिक होती है, इसको छोड़ दो। हम बच्चों यहां पर थोड़ा सा इसको जूम करते हैं और आपको समझाते हैं कि किस प्रकार से इसका कहानी का शीर्षक क्या करना है। सबसे पहले आपको दो मिनट लगेगा, इसको पढ़ो। मानव जीवन तथा संसार नियमों के आबद्ध है। जीवन और अनुशासन वास्तव में एक ही है, इन दोनों का बड़ा घनिष्ठ संबंध है। अनुशासन जीवन निर्माण में परम सहायक होता है। अनुशासनहीन जीवन का सर्वत्र निंदा होती है। अनुशासन में दैविक बल और अद्भुत शक्ति है। जीवन की सफलता का रहस्य अनुशासन में निहित है। अब बच्चों यहां पर सबसे पहले तो आप लोग शीर्षक देखो, सार्थक एवं सटीक शीर्षक। शीर्षक किसके बारे में बार-बार जिक्र किया गया है बताओ। इस जो आपके पास गद्यांश है किसके बारे में बार-बार जिक्र किया गया है भाई? तो यहां पर अनुशासन जो शब्द है वो बार-बार आया है। देख लो ना, पूरे इस गद्यांश में अनुशासन के बारे में ही बताया गया है कि अनुशासन और जीवन में कोई अंतर नहीं है, एक ही है। जीवन और अनुशासन एक दूसरे से घनिष्ठ संबंध रखते हैं, सही है कि नहीं? अनुशासन जीवन निर्माण में परम सहायक होता है। तो पूरा का पूरा श्रेय किसको जाता है? अनुशासन को। तो यहां पर सार्थक एवं सटीक शीर्षक हो जाएगा अनुशासन। दो तीन यहां पर समझाने वाला हूं बच्चों, बिल्कुल निश्चिंत होकर के पहले आप समझिए। फिर दूसरा क्वेश्चन है किसका घनिष्ठ संबंध है? तो जीवन और अनुशासन का घनिष्ठ संबंध है। क्यों? क्योंकि जीवन और अनुशासन वास्तव में एक है, इन दोनों का बड़ा घनिष्ठ संबंध है। क्वेश्चन पूछा था किसका घनिष्ठ संबंध है, तो जीवन और अनुशासन का घनिष्ठ संबंध है। इसके बाद बोला बच्चों सफलता का रहस्य किसमें निहित है? सफलता का रहस्य अनुशासन में निहित है। कितना बढ़िया तरीके से आप इसका है ना आंसर निकाल सकते हो। दो मिनट अभी केवल वीडियो चल चुका है, देख सकते हैं, और दो मिनट में आपने इसका कंप्लीट कर लिया। तो इसे आप लोगों को एक बार पढ़ना है। फिर इस गद्यांश में किस चीज के बारे में वर्णन किया गया है, ज्यादातर कौन सा शब्द आ रहा है, वही उसका आपका शीर्षक हो जाता है। दूसरा हम देखते हैं बच्चों, यहां पर देखिएगा ये सब पुराने ही पेपर हैं जो MP Board के हैं, तो उन्हीं के आधार पर मैं समझा रहा हूं। देखिए यहां पर थोड़ा देखिए कि अभी कुछ समय पहले ही संयुक्त परिवार हमारी संस्कृति की विशेष विशेषता हुआ करता था। संयुक्त परिवार को परिभाषित करते परिभाषित करते हुए हम कह, कह, कह सकते हैं कि जिसमें एक ही घर में एक साथ कई पीढ़ियों के लोग रहते हैं, जिस परिवार में तीन या अधिक पीढ़ियों के सदस्य साथ साथ निवास करते हैं, जिनकी रसोई, पूजा एवं संपत्ति सामूहिक होती है। संयुक्त परिवार को यदि आप आज की आवश्यकता कहा जाए तो गलत ना होगा। ऐसे परिवार में मिलजुल कर रहने की भावना की प्रधानता होती है, जिसमें सभी लोग एक दूसरे का सहारा बनते हैं। लेकिन आधुनिक समय में ऐसे परिवार का चलन कम हो गया है, जिसमें कई समस्या पैदा हो रही है। इस पूरे संदर्भ में एक बात बहुत अच्छी है कि युवा पीढ़ी का ध्यान उसके समाधान की ओर गया है। उसे लगता है कि संयुक्त परिवार का टूटना अच्छे संस्कारों का ग्रहण लगने के समान है। अतः इस परंपरा को पुनर्जीवित करना जरूरी है ताकि समस्याओं का समाधान हो सके, उन्हें अकेलेपन से मुक्ति मिल सके तथा बच्चों को स्वस्थ और आनंदमयी वातावरण मिल सके। उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक लिखिए। अब आप बताओ किसके बारे में ज्यादा बताया गया? संयुक्त परिवार के बारे में, यानी संयुक्त परिवार का बार-बार चर्चा आया है, सही है नहीं? तो आप एक ऐसा शब्द ढूंढो। देखिए जरूरी नहीं है कि मान लीजिए कोई टीचर बोले वही बस शीर्षक हो सकता है। अब मान लीजिए हम यहां पर कह देंगे संयुक्त परिवार की संस्कृति, सबसे बढ़िया शब्द जो बार-बार मिला है, देखिए संयुक्त परिवार और हमारी संस्कृति, संयुक्त परिवार हमारी संस्कृति, तो ऐसा नहीं लिखना है, संयुक्त परिवार की संस्कृति, क्योंकि पूरा संयुक्त परिवार के संस्कृति के ही बारे में बताया गया है कि हमारी संस्कृति पहले कैसी थी, अब कैसी है और भविष्य में कैसी होगी, लोगों को किस प्रकार से इसमें सतर्कता की जरूरत है। अब देखो बच्चों, आधुनिक युवा पीढ़ी में अब संयुक्त परिवार के बारे में क्या सोच रहे हैं। यहां पर आपने पढ़ा था कि समाधान की ओर उन्हें लगता है कि परिवारों का टूटना अच्छे संस्कारों पर ग्रहण करने के लगने के समान है। आधुनिक युवा पीढ़ी आप संयुक्त परिवार के बारे में क्या सोचता है, तो यहां पर आप लिख सकते हैं कि आधुनिक पीढ़ी जो है उनका ध्यान इस ओर गया है कि संयुक्त परिवार का टूटना अच्छे परिवारों पर ग्रहण करने के लगने के समान है। ठीक है, कहीं ना कहीं वो परिवार को टूटते हुए देखना चाहते हैं, यानी तोड़ करके अलग रह करके अपनी समस्याओं का समाधान आसानी से हो जाएगा। संयुक्त परिवार को कैसे परिभाषित किया जा सकता है? संयुक्त परिवार को अपने भाषा में लिखना बच्चों, तो थोड़ा सा आप देखो यहां पर आपको मिल जाएगा।
संयुक्त परिवार को परिभाषित करते हुए हम कह सकते हैं कि जिसमें एक ही घर में एक साथ कई पीढ़ियों के लोग रहते हैं, जिस परिवार में तीन या तीन से अधिक पीढ़ियों के सदस्य साथ साथ निवास करते हैं, है ना, वो आपके संयुक्त परिवार कहलाते हैं। ठीक है, इतना आप लिख सकते हैं। आगे भी लिखना है, निवास करते जिनकी रसोई पूजा संपत्ति सामूहिक होती है, संयुक्त परिवार कहलाता है। संयुक्त परिवार की परिभाषा करते हुए हम कह सकते हैं कि जिसमें एक ही घर के कई सारे पीढ़ी के लोग रहते हैं, है ना, तीन से अधिक पीढ़ी के साथ निवास करते हैं, एक ही रसोई में पूजा करते हैं, संपत्ति सामूहिक होता है, वो आपका संयुक्त परिवार है। तो इस प्रकार से कम समय में आप आसानी से निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं है। इसके बाद भी हम आगे थोड़ा सा बात करेंगे। अब हम तीसरा गद्यांश लेकर आए हैं। देखो जरा बच्चों, स्वामी विवेकानंद जी का चिंतन भारतीय जीवन तत्वों के सारभूत तत्वों को प्रस्तुत करने वाला है। उनकी प्रासंगिकता इस समय इसलिए अधिक महत्वपूर्ण है कि वह हमारी आज की जिज्ञासाओं का समीचीन समाधान प्रस्तुत करते हैं। उन्होंने शिकागो के सुप्रसिद्ध विश्व धर्म सम्मेलन में व्याख्यान दिए थे। वह आज हमारे लिए एक ग्रंथ का काम करता है, है ना। वे सांप्रदायिकता, हठधर्मिता और विभत्स धर्मांधता का विरोध करते हैं। उन्होंने एक ऐसे दुखद सुखद भविष्य के प्रति अपनी आशावादिता को प्रकट किया है। तो यहाँ पर बच्चों स्वामी विवेकानंद जी के विचार के बारे में वर्णन किया गया है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं स्वामी विवेकानंद जी का विचार। आप स्वामी विवेकानंद भी लिख सकते हैं, स्वामी विवेकानंद जी का विचार भी लिख सकते हैं। ये उनका क्या हो जाएगा, शीर्षक हो जाएगा। यहाँ पर बोला है स्वामी विवेकानंद जी का विरोध किसके प्रति था, लिखिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे, आगे पढ़ेंगे तो विभत्स धर्मांधता का विरोध करते थे। स्वामी विवेकानंद जी का विरोध सांप्रदायिकता, हठधर्मिता और विभत्स धर्मांधता के प्रति था। ठीक है, सांप्रदायिकता, हठधर्मिता और विभत्स धर्मांधता के प्रति था। गद्यांश में प्रयुक्त समीचीन का शाब्दिक अर्थ है, ये समीचीन शब्द यहाँ पे देखो, समीचीन का शाब्दिक अर्थ होता है बच्चों यथार्थ। ठीक है, क्या होता है, मतलब समानार्थी शब्द निकालना था, समानार्थी हो जाएगा आपका यथार्थ। तो ऐसे आप कोई भी गद्यांश पढ़ो, हाँ उसका अथवा वाला मत करना, क्योंकि जो आपको सही लगे वही करना। मैं इसलिए समझाया बच्चों कि एक बार पढ़ो और उसमें आप देखो कि किस चीज की यहाँ पे ज्यादा पुनरावृत्ति हुई है और उसी के बारे में कहा गया है, उसको आप अपने भाषा में लिखो, तीन अंक आपके पक्के। तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Shiv Coaching Classes के माध्यम से आपका निरंतर हेल्प किया जा रहा है। बच्चों डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा सोशल मीडिया के अदर प्लेटफॉर्म का, या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के प्लेलिस्ट का भी आपको है ना लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। जो भी हमने पहले भी वीडियोस दिए हैं उसे आप तैयार कर सकते हैं। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम।